हेलो एवरीवन, आज हम मांग की लोच के पूरे लेसन के नोट्स का पार्ट वन आपको बताने जा रहे हैं। इससे पहले हम मांग के लोच से संबंधित बहुत सारे वीडियो अपलोड कर चुके हैं। आशा करते हैं आपने देखा होगा, और अगर नहीं देखा है तो इकोनॉमिक्स की प्लेलिस्ट में आप इसको देख लीजिएगा। मांग के निर्धारक तत्व। मांग को निर्धारित करने वाले तत्व निम्नलिखित हैं। वस्तु की कीमत मांग को अत्यधिक प्रभावित करती है। सेकंड, उपभोक्ता की रुचि, पसंद और फैशन से भी वस्तु की मांग प्रभावित होती है। थर्ड, संबंधित वस्तुओं की कीमतों में परिवर्तन होने से भी मांग प्रभावित होती है। ये संबंधित वस्तुएं स्थानापन्न वस्तुएं और पूरक वस्तुएं होती हैं। और फोर, उपभोक्ता की आय में परिवर्तन वस्तु की मांग को प्रभावित करता है। ये परिवर्तन सामान्य वस्तुएं और निम्न स्तरीय वस्तुओं की स्थिति में होता है, परंतु इसका प्रभाव आवश्यकता की वस्तु पर नहीं पड़ता है। मांग तालिका, मांग सारणी या मांग अनुसूची किसी वस्तु विशेष की किसी समय अवधि में विभिन्न मूल्यों पर मांगी जाने वाली मात्राओं को एक तालिका के रूप में प्रकट करने को मांग तालिका कहते हैं। मांग तालिका वो तालिका है जो किसी वस्तु की विभिन्न कीमतों पर खर्च की जाती है, उसे वस्तु की मात्रा को प्रकट करती है। मांग की तालिका मूल्य और मांगी गई मात्रा में कार्यात्मक संबंध को व्यक्त करती है। बेनाम के अनुसार बेनाहम के अनुसार किसी बाजार में किसी आ, में एक निश्चित समय पर दिए हुए मूल्य पर जितनी बिक्री होती है, यदि उसे एक सारणी के रूप में प्रस्तुत किया जाए तो वो मांग अनुसूची कहलाती है। मांग अनुसूची के प्रकार होते हैं। मांग अनुसूची निम्न दो प्रकार की होती है। पहला व्यक्तिगत मांग तालिका, दूसरा बाजार मांग तालिका। व्यक्तिगत मांग तालिका, ये तालिका इस बात की जानकारी देती है कि एक निश्चित समय पे एक व्यक्ति विभिन्न मूल्य पर वस्तु विशेष की कितनी मात्राएं मांगता है या क्रय करता है। व्यक्तिगत मांग तालिका को निम्न उदाहरण के द्वारा हम स्पष्ट कर सकते हैं। इस तालिका में देखिए कि ये व्यक्तिगत मांग तालिका है। पी एक्स जो है कीमत है, प्रति इकाई मूल्य है, और मांगी गई वस्तु की मात्रा जो है वो क्यू एक्स है। तो जब मूल्य प्रति इकाई दो दशमलव पाँच जीरो था तो मांगी गई मात्रा पाँच है। जब मूल्य कम हुआ, दो रुपये हुआ, तो मांगी गई मात्रा सात हो गई। फिर मूल्य और कम हो गया वन पॉइंट फाइव ज़ीरो, तो मांगी गई मात्रा बढ़ गई, दस हो गई। इसी तरह मूल्य और कम होने पर मांगी गई मात्रा में और वृद्धि हो जाती है। उपरोक्त तालिका को देखने से स्पष्ट होता है कि जैसे जैसे वस्तु की कीमत कम होती जाती है, वैसे वैसे वस्तु की मांग की इकाइयों में वृद्धि होती जाती है। इसी को मांग का नियम भी कहते हैं।
बाजार मांग तालिका, इस तालिका से आशय ऐसी तालिका से है जो किसी विषय विशेष समय पर किसी वस्तु विशेष की विभिन्न कीमतों पर उसके लिए समस्त बाजार की मांग को प्रदर्शित करती है। इसे किसी एक वस्तु के लिए विभिन्न कीमतों पर उसके सभी क्रेताओं की व्यक्तिगत मांग तालिकाओं का योग करके प्राप्त किया जाता है। माना संतरे के बाजार में केवल तीन ही क्रेता हैं जो एक्स, वाई और जेड हैं, तो इसको इस परिस्थिति में बाजार मांग तालिका ऐसे बनेगी। अब वस्तु की संतरों की प्रति दर्जन मूल्य दिया हुआ है कॉलम में दस, आठ, छः, चार और तीन। इसी तरह बाजार मांग तालिका में एक्स जो है वो बाजार पाँच संतरे की मांग कर रहा है जबकि कीमत दस रुपये है, और वाई जो है चार संतरों की मांग कर रहा है और जेड जो है छः संतरों की मांग कर रहा है। तो हम इन सबको जोड़ देंगे एक्स और वाई और जेड को, तो बाज़ार में मांगी गई कुल मांग है पंद्रह, जबकि प्रति दर्जन मूल्य दस रुपये है। इसी तरीके से सेकंड रो में देखते हैं तो एक्स की संतरे की मांग छः है, वाई की पाँच है और जेड की बढ़ के सात हो गई है और इनका टोटल अठारह है। तो बाज़ार की मांग अठारह है जबकि कीमत घट गई है, दस से आठ रुपये प्रति दर्जन हो गई है। तो इस तरह से अगर बाज़ार में कई क्रेता हैं तो उनकी सम्मिलित मांग, समग्र मांग को हम बाज़ार मांग तालिका कहते हैं। मांग वक्र या मांग रेखा। मांग वक्र से आशय मांग अनुसूची के ज्यामितीय रूप से है, अर्थात जब मांग अनुसूची को रेखाचित्र के द्वारा प्रदर्शित करते हैं तो इस प्रकार निर्मित वक्र या रेखा को मांग वक्र या मांग रेखा कहते हैं। ये वस्तु की विभिन्न मूल्य एवं उन मूल्यों पर वस्तु की मांगी जाने वाली मात्रा के मध्य संबंध को प्रदर्शित करता है। सामान्यतः एक वस्तु का मांग वक्र बाएं से दाएं नीचे सामान्यतः एक वस्तु का मांग वक्र बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरता हुआ होता है। मांग वक्र में निम्नलिखित दो प्रकार से बनाए जाते हैं। व्यक्तिगत मांग वक्र, ये तालिका के आधार पर बनाया गया रेखाचित्र व्यक्तिगत मांग वक्र कहलाता है। बाजार मांग वक्र, बाजार मांग वक्र ये तालिका के आधार पर बनाया गया रेखाचित्र बाजार मांग वक्र कहलाता है। आपको दो तालिकाएं बताई गई हैं, व्यक्तिगत मांग की और बाजार मांग की। इन तालिकाओं का उपयोग करके जो वक्र बनता है उसको हम व्यक्तिगत और बाजार मांग वक्र कहते हैं। मांग का नियम। मांग का नियम ये है, अन्य बातों के समान रहने पर किसी वस्तु की कीमत तथा उसकी मांगी जाने वाली मात्रा के बीच पाए जाने वाले विपरीत संबंध को व्यक्त करने वाला नियम ही मांग का नियम कहलाता है। इस नियम के अनुसार किसी वस्तु की मांगी जाने वाली मात्रा उसकी कीमत के विपरीत दिशा में परिवर्तित होती है, अर्थात कीमत बढ़ने पर वस्तु की कम मात्रा और इसके विपरीत कीमत घटने पर वस्तु की अधिक मात्रा मांगी जाती है।
मांग के नियम की विशेषताएं। अन्य बातों समान रहने पर ही ये नियम क्रियाशील होता है। अतः ये नियम तभी लागू होगा जब उपभोक्ता की आय संबंधित वस्तुओं की कीमतों और जलवायु आदि में कोई परिवर्तन नहीं होता है। दूसरा, मांग और कीमत में विपरीत संबंध पाया जाता है। तीसरा, मांग का नियम मांग की कीमत में आनुपातिक संबंध स्थापित नहीं करता है। अर्थात ये नियम वस्तु की कीमत में परिवर्तन होने पर उसी मात्रा में होने वाले परिवर्तन को की दिशा तो बताता है, लेकिन परिवर्तन की मात्रा नहीं बताता है। इसलिए मांग का नियम एक गुणात्मक कथन है, ना कि एक परिमाणात्मक कथन है। मांग के नियम की मान्यताएं। मांग के नियम की निम्न मान्यताएं हैं। उपभोक्ता की आय में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। उपभोक्ता के स्वभाव, रुचि, पसंद की फैशन और आदत में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। थर्ड है, पूरक वस्तुओं के मूल्य में परिवर्तन नहीं होना चाहिए। फोर्थ है, वस्तु की किस्म में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। फिफ्थ है, देश की आय के वितरण में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होना चाहिए। मांग के नियम की क्रियाशीलता के कारण। मांग के नियम के क्रियाशीलता के निम्न कारण हैं। पहला, सीमांत उपयोगिता हास नियम में वस्तु की मात्रा और उसकी उपयोगिता में ऋणात्मक संबंध होने के कारण मांग वक्र ऋणात्मक ढाल वाला होता है। ये आपके शॉर्ट आंसर क्वेश्चन में पूछा जाता है कि मांग वक्र ऋणात्मक ढाल वाला क्यों होता है, तो आंसर फर्स्ट पॉइंट है। सेकंड पॉइंट, उपभोक्ता की आय में परिवर्तन के कारण मांग वक्र ऋणात्मक ढाल वाला होता है। थर्ड, वस्तु की कीमत और मांग की मात्रा में विपरीत संबंध होने के कारण मांग वक्र ऋणात्मक होता है। फोर्थ, मांग का नियम क्रेताओं की संख्या में परिवर्तन के कारण क्रियाशील होता है और मांग वक्र ऋणात्मक होता है। फिफ्थ, स्थानापन्न व पूरक वस्तुओं की प्रभावशीलता के कारण भी मांग का नियम क्रियाशील होता है। इसके बाद है मांग के नियम के अपवाद। मांग के नियम के निम्न अपवाद हैं। वन, गिफिन वस्तुएं। टू, प्रतिष्ठा मूलक वस्तुएं। थर्ड, भविष्य में कीमत परिवर्तन की आशंका। फोर्थ, अनिवार्य वस्तुएं। फिफ्थ, उपभोक्ता की अज्ञानता। तो आज के हम इस वाले नोट्स में, नोट्स के भाग वन में इतना ही बताएंगे। इसके आगे बहुत ही इम्पॉर्टेंट विषय वस्तु है, उसके नोट्स जल्दी ही हम आपके उसमें डालेंगे। तो अगर अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।